Brought to you by Agilis Diagnostics Agilis Diagnostics शुक्र आज केजरिवाल जी को जनता की याद तो आई पिछले दस साल में जो वेक्ती ये लगातार कहता था कि हम जनता से पूछ कर अपने फैसले लेंगे आज दस साल बाद जब उनको मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ा और यह मैं बात इसलिए कहा रहा हूं क्योंकि अगर यह अपनी स्वेच्छा से इस्तीफा देते तो उस समय देते जिस समय इनके उपर आरोप लगे थे स्वेच्छा से इस्तीफा देते तो तब देते जब वो जेल गए थे जब रस्टा देते ही जनता की यादा गई कोई बात नहीं लेकिन जनता के कुछ सवाल भी है और जनता ये जानना चाहती है कि जो दस साल आपको दिये राधर ग्यारा और बारा साल होने को हैं जो जनता को आपने वादे किये थे कि ब्रस्टाचार खतम कर देंगे क्या हुआ उस वादे का आज आपके साथ साथ आपके उपमुक्य मंत्री आपके पूरा मंत्री मंडल लगातार भ्रस्टाचार के आरोप में जेल के हवा खा कर आएं आज जनता ये पूछना चाहती है कि उन्होंने बड़ी डिवलेप्मेंट की बात की थी कहा है वो डिवलेप्मेंट कहा है वो पा पैसे से बोटल खरीद कर टेंकर माफिया को बढ़ावा दिया जा रहा है और इसी तरीके से अगर मैं बात करूं तो जनता आज सवाल पूछती है कहीं न कहीं उनको आज भी इस बात का एसास हो जाना चाहिए कि जनता की मन की बात भी जरूर सुन लिए जाएं सिर्फ मोदी ज देना का काम तो कर सकते हैं लेकिन जनता क्या सोचती है उसके बारे में जरूर विचार करें यह वही व्यक्ति हैं जब पावर में नहीं थे तो यह कहते थे कि हम मुख्यमंत्री बंद भी गए तो एक छोटे से मकान में रहकर अपना काम चलाएंगे जनता की सेवा करेंगे यह वही व्यक्ति हैं जो कहते थे कि मैं वैगनार में ही खुश हूँ अब दुबारह से उसी की पुनरवर्ती होने जा रही है यह ड्रामा यहीं नहीं रुकने वाला क्योंकि आज आप लोग ने देखा होगा कि पिछले कई दिनों से जब से मुक्यमंत्री पद से इस्तीफ कि से एकस्पोज हो चुके हैं और ज vigor यह जानती है कि मानियाश शीला जी ने दिल्ली की का निरमान किया था शीला जी ने ब्रिक ब्रिक बाइ ब्रिक दिल्ली को एक वर्ल्ड क्लास सिटी बनाने का काम किया था और आज कहीं ना कहीं वो शीला जी तब भी आदाती है जब उन्होंने शोशल जो सिक्यूरिटी थी लोगों की चाहे वो राशन कार्ड के रूप में हो चाहे सिलिंडर फ्री सिलिंडर देने की बात हो चाहे पैंशन की बात हो उन सब में उन्होंने बहुत बहतर काम किया था उन्होंने बसें का जो था एन्वायमेंट को सुधारने का काम किया बसें डीजल से थी उनको सी एंजी में कनवर्ट करने का काम किया आज पूरी दिल्ली में अगर प्लायोवर्स का नेटवर् तो वो कहीं ना कहीं शीला जी की देन है आज उनके उपर इस तरीके के इल्जाम लगाना की एहंकारी सरकार थी आप याद करिए कि आप वही वेक्ती हैं जिन्नोंने उनके उपर पहले भी आरोप लगाए थे और अल्टिमेटली कोट में जाकर माफी मागने पड़ी थी तो ज तरीके का वो कि उनके बारे में वो क्या सोचती है बहुत दुख्की बात है कि मर्यादा पुर्षोत्तम राम की बराबरी करने की एक कोशिश या उनकी तुलना केजरिवाल से करना ये हिंदु धर्म के लिए शर्म की बात है क्योंकि मर्यादा पुर्षोतम राम की हम सभी जहां राधना करते हैं पूजा करते हैं क्योंकि उन्होंने अपने मर्यादा को रखते हुए अपने धर्म को बचाने के लिए जंगल में जाने का काम किया और दूसी तरफ केजरिवाल जी जो भ्रस्टाचार के मुकद में जेलते हुए जेल में गए थे पहले इनके स्वरब भारदवाद जी ने एक बार नहीं दो ब कावरिती हुई है मुझे दुख है और इससे कहीं न कहीं जो हिंदु धर्म के लोग हैं वह कहीं न कहीं आहत जरूर मैसूस करेंगे करेंगे